आप अपने दैनिक जीवन में विभिन पदार्थों को देखते हैं इन में से कुछ अमलिये हैं जैसे सिरका, निम्बू जैसे फल, चाय, कौफी, इत्यादी और कुछ शार्किये हैं जैसे साबुन, मीठा सोडा, एंटासेट, इत्यादी आप पदार्थों की अमलिये और शार्किये प्रकृती से परिचित हैं इनकी प्रकृती की पहचान के लिए अमल शारक सूचकों जैसे लिटमस पत्र के बारे में भी आप जानते हैं परन्तु क्या आप जानते हैं इस प्रकृति के तुलनात्मक मापन के लिए पी-एच पैमाने को काम में लेते हैं। आईए एक प्रियोग करते हैं जिसमें पी-एच पत्र का उप्योग करके पदार्थों के विल्यनों तथा फलों के रस की पी-एच ग्यात करना है। पी-एच किसी विल्यन की अमलिय या शार्किय सामर्थे का माप होती है। उदासीन विल्यन का पी-एच साथ होता है, साथ से कम पी-एच वाला विल्यन अमलिय प्रकृति का होता है और साथ से अधिक पी-एच वाला विल्यन शार्किय प्रकृति दर्शाता है। पी एच पत्र भिन पी एच पर भिन रंग दर्शाता है आज के प्रयोग की आवश्यक सामगरी है तनू हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तनू सोडियम हाइड्रोकसाइड विलियन सोडियम क्लोराइड विलियन मृदा जल निशकष मौसमी का रस एक जल से भरा हुआ बीकर पी एच पत्र पी एच पत्र का रंग चार्ट और ड्रॉपर ध्यान रहे कि मृदा जल निशकष बनाने के लिए हमने 10 मिलिलीटर आसुच जल में 1 ग्राम मृदा डाल कर उसे काच की छड़ से हिलाया और फिर फिल्टर पत्र से चान लिया इस प्रकार हमें यह मृदा जल प्र आप्थ हुआ आएए प्रियोग को प्रारंब करते हैं इसके लिए सबसे पहले पी एच पत्र का एक टुकड़ा लेकर सफेद टाइल पर रखते हैं और पहले बीकर से एच्सियल लेकर ड्रॉपर की मदद से कुछ बुंदें पी एच पत्र के टुकड़े पर डालते हैं आप देख रहे हैं कि पी एच पेपर के रंग में परिवर्तन आ रहा है इस परिवर्तित रंग को पी एच पेपर के रंग चाड़ से मिलान करते हैं इस प्रकरिया में जो रंग सबसे अधिक मेल खाता है उसके सामने लिखा पी एच ही हमारे सेंपल का पी एच होगा इस मिलान से यह स्पश्ट हो गया कि हाइड्रो क्लोरीक अमल का पी एच एक है ड्रॉपर को आसुद जल से धो कर रखते हैं प्रियोग के दूसरे भाग के लिए एक पी एच पेपर लेते हैं और उसे वाइट टाइल पर रखते हैं अब दूसरे सेंपल अर्थाद सोडियम हाइड्रोकसाइड का विलियन लेकर ड्रॉपर की मदद से पी एच पेपर पर डालते हैं आप देख रहे हैं कि इसके रंग में परिवर्तन हो रहा है इस परिवर्तित रंग को पी एच पेपर के रंग चार्ड से मिलान करते हैं और इस मिलान से यह सपश्ट हो गया कि सोडियम हाइड्रोकसाइड के विलियन का पी एच मान दस है प्रियोग के तीसरे भाग के लिए पी एच पत्र लेंगे और सफेड टाइल पर रखेंगे ड्रॉपर की मदद से तीसरे सेंपल अर्थाद सोडियम क्लोराइड का विलियन लेकर कुछ बुंदे पी एच पत्र पर डालते हैं परिवर्तित रंग का पी एच मान साथ पी एच मान से मेल खा रहा है अते हम कह सकते हैं कि सोडियम क्लोराइड विलियन का pH मान साथ है प्रियोग के चौथे भाग के लिए एक बार फिर pH पेपर लेंगे वाइट टाइल पर रखते हैं और चौथे बीकर से मृदा जल निशकरश लेंगे और ड्रॉपर की सहायता से एक बून पीएच पेपर पर डालते हैं आप देख रहे हैं कि इसके रंग में परिवर्तन आ रहा है और यह परिवर्तित रंग pH पेपर के रंग चाड से मिलान करने पर 9 आया है इस प्रकार हम कह सकते हैं मृदा जल निशकरश का pH मान 9 है प्रियोग के आखरी भाग में एक बार फिर pH पेपर लेंगे और मौस्मी के रस को ड्रॉपर के मदद से इस पर डालते हैं आपने देखा कि इसके रंग में परिवर्तन आ रहा है परिवर्तित रंग को pH पेपर के रंग चार्ट से मिलान करते हैं इस मिलान में यह स्पष्ट हो गया है कि यह 3 और 5 के बीच में है इसे हम लगभग 4 मान सकते हैं अपने पांचों पदार्थों के सेंपल्स का pH मान हमने एक सारनी में नोट किया है आईए एक नजर सारनी पर डालते हैं पहले बीकर में तनू हाइड्रोक्लोरिक अमल लिया जिसका pH मान एक है और यह अमलिये प्रकृति का है दूसरे बीकर में तनू सोडियम हाइड्रोक्साइड विलियन लिया जिसका pH मान 10 है और यह शारकिये प्रकृति का है तीसरे बीकर में सोडियम क्लोराइट का विलियन लिया जिसका pH मान 7 है और यह उदासीन प्रकृति का है चोथे बीकर में मृदा जल निश्करश लिया जिसका पीएच मान 9 है और यह भी शार्किय प्रकृति का है पांचवे बीकर में मौसमी का रस लिया जिसका पीएच मान लगभग 4 है और यह अमलिय प्रकृति का है अपने प्रेक्षनों के आधार पर आज के परिनाम की चर्चा करते हैं तनू हाइड्रोक्लोरिक अम्ड और मौसमी का रस दोनों अम्लिये हैं क्योंकि इनका pH मान साथ से कम है जबकि सोडियम क्लोराइड विलियन उदासीन प्रकृति का है इसलिए इसका pH मान साथ है मृदा जल निशकर्ष और सोडियम हाइड्रोक्साइड विलियन इन दोनों का pH साथ से अधिक है इसलिए ये दोनों शारकिय प्रकृति के हैं परिवर्तित रंग का pH मान साथ pH मान से मेल खा रहा है अते हम कह सकते हैं कि सोडियम क्लोराइड विलियन का pH मान साथ है इसी प्रकार आप अपने आसपास के पदार्थों का pH मान भी ग्याद कर सकते हैं इससे आपको यह पता लगेगा कि वह अमलिये हैं, शारकिये हैं या उदासीन प्रकृति के हैं कर अपको जयता है कर अदेप़ मोचे तो हमको यह जए प्रकार बादेग कर दो arcवाज कर दो आपोरों चार आप कर आपको आपदों क्ार्टब कावाज कर आपको यह अमलिया कर सकते हैं कर आपको यह जासे प्राच हैं झाल झाल